नमस्कार दोस्तो, स्टुड़न ब्रीच चैनल पर मैं बड़ो ग्यानना आपका स्वागत करता हूँ और आप जानना चाहते हैं, ये पिछे वाला बैक्ग्राउंड कैसे चेंज होता है ये बैक्ग्राउंड में किस तरह से चेंज करता हूँ तो चलिए दोस्तो, फटापट शुरू करते आज का ये वीडियो बिना वक्त गवाए वैशे तो क्याम्टा शिर्या में बैक्ग्राउंड चेंज किया जाता है लेकिन ये बैक्राउंड चेंज करने के लिए स्रिप एक ही क्लिक की जरुरत है लेकिन इस क्लिक तक जाने के लिए बहुत सारा वर्क होता है एक क्रोमा का कर्टन लगाना होता है नमस्कार दोस्तो, मैं बड़ो ग्यानना आपका स्टुडेंट विर्च चैनल पर स्वागत करता हूँ कई सारे दोस्तों के कुश्चन आ रहे कि Camtasia Studio क्या है कैसे चलाते हो, बैग्राउंड कैसे चेंज करते हो इसमें म्यूजिक कैसे आड़ करते हो इसका छोटा टीटोरियल मैं आज दूँगा तो हमें Camtasia Studio का आशे डाउनलोड करेंगे इसके लिए हम जाएंगे Google Chrome पर यह बहुत आसान है और Chrome पर यहाँ पर जाने के बाद हमें डालना है Camtasia Studio Camtasia Studio में latest बहुत सारे origin आने वाले है लेकिन मैं recommend करूँगा क्योंकि मैं तो फुराना origin ही इस्तमाल कर रहा हूँ तो trial के लिए यह मिलता है record screen option आता है इस पर click करने के बाद यह window open हो जाता और यहाँ पर मैंने आभी window को record start कर दिया है यह record कर रहा है यहाँ भी हमें जो भी work करना है वो work करने के लिए हमें यहाँ से media import करना होता है इसमें यह file है edit है view है play tools help यहाँ से हमें media import करना होता है यह track है आभी फिलाल यहाँ पर एक ही track है plus करना 2 हो गए plus करना 3 हो गए 4 ऐसे बढ़ते जाते है अपने यहाँ पर इस track में हमें background लेना होता है यहाँ music लेना होता है यहाँ image लेनी होते है video लेना होता है जो हम काम कर रहे है वो यहाँ लेना होता है यहाँ पर इस उपर मैं यह background यहाँ बहुत फिलाल जो silent कर लूँगATION तो यह material में इस्तमाल कर सकता हूँ, यह music में इस्तमाल कर सकता हूँ, जिसे जिसे हमने हमारे computer पे बनाया है, हमारे PPT से बनाया है, या फिर हमने खुद create किया है, खुद के camera से shoot किया है, फूटो निकाले है, वो copyright में आता है, इसे मैंने या पे ले लिया है, एक लंबी process होती ह पहले तो video shooting करने होती है, वो video shooting को हमें यहापे track पे लेना होता है, अब मैं यह video shooting मेरी यहापे लेने track पे ले लिया, इसे मुझे भी सई धंग्से लेना है, तो इसे मैं थोड़ा zoom कर दोंगा, इतना zoom कर दोंगा, यहाँ से यहाँ तक unwanted है, जो unwanted है, इसे हम दो तरीके से cut कर सकते यहां से यहां तक select करके यह कई चीश है ऐसे भी cut कर सकते या फिर इसे यहां तक लाना है और एक shortcut की है सिर्फ yes दबाना है कि प्याड पर yes दबा दिया पहले इसे select करके keyboard पर यह से दबा दिया, इसके दो यह पर टुकड़े हो गए, और इस टुकड़े को हमें delete कर देना है, तो delete के लिए delete बटन यह उसे दबा दो, यह delete हो गया, अब यहाँ से इसका जो value में कहाँ पर कम है, कहाँ पर जादा है, तो यह कम जादा value को level करने के लिए हम audio पर जाएं तो अब down कर देना, क्योंकि वो आवाज अच्छा नहीं आएगा, आवाज फट जाएगा, और वो सुनने में अच्छा नहीं लगेगा, अब यहाँ पर क्या करना है, इसे यह जो cut वाला icon दिख रहा है, crop icon कहते हैं, इसे click करके, जो unwanted है, उसे cut कर देना है, side में जो unwanted जगह द लगाना है, तो यहाँ पर मेरे सपास बहुत सरे background पड़े हैं, मैं कोई भी background उठा लेता हूं, जैसे कि हमेशा आप मेरे वीडियो में देख पाते हूं, यह वीडियो के नीचे, यह background नीचे आ चुका है, अब यह नीचे कहा तक आया है, यहा तक आया है, इसके आगे और ए आपके समझ के लिए, यहाँ तक मैं background लगा दूँगा, green curtain एक ही click में हड़ जाने वाला है, तो इसे आप चला कर अगर अगर देखना है, तो यह आई से चलेगा, यहाँ से प्ले कर देता हूं, नमस्कार दोस्तो, स्टुड़न बीच चैनल पर मैं बढ़ो गया ना आपको स रिमो कलर करने से पहले याद रहे इसे select कर लेना है, इसे आप मैंने select कर लिया है, यह select हो जाने के बाद थोड़ा sky blue हो जाता है, तो visual property में आपे रिमो कलर पर click करने के बाद यहाँ पर आने वाला है color option, और यहाँ से हमें यह color को select करना है, select करने के बाद, जहाँ पर हमारा हमारा जो कंदा है, कंदे के लगबग पास में हमें यहाँ पर click कर देना है, यह click करते ही हमारे पीछे वाला पूरा background यहाँ पर निकल चुका है, अब यह कईसे दिखता है, हम दिखेंगे, नमस्कार दोस्तो, student bridge channel पर मैं बड़ो गयान आपका साधत करता हूं, तो इस तरह यह background निकल चुका है, इस तरह से background निकालते हैं, और इसमें अगर हमें कुछ tag लगाना है, थोड़ी कुछ जलक लगानी है, तो यह tag में कैसे लगाता हूं, यह आशे उठा लेता हूं, यह इदर रख देता हूं, अब यह आ जाने के बाद इसे खीच कर, ऐसे नीचे ले ले इसे transaction effect देता हूं, यहासे transaction है, और transaction effect मैंने दे दिया, थोड़ा इसका effect बढ़ा लिया, या कम कर लिया, तो आप यह कैसे दिखेगा, यहाँ से यहाँ तक जाने के बाद effect प्ले होगा, नमस्कार दोस्तो, student channel पर मैं बढ़ गया, आपका सागत करता हूं, आपने दिख लिया effect आ गया, अभी इसके उपर हमें और यहाँ पर एक और effect देना है, तो अगर हमें यह like effect देना है, तो यह like effect मैं उटाओंगा, इसके उपर रख दूगा, यहाँ से यहाँ तक, इधर से लगा दूगा, या फिर यहाँ पर लगा दूगा, हम जहाँ चाहे यहाँ उसे लगा सक तो आप इसे भी हम ट्रांजेक्शिन इफिक्ट दे देंगे यह आप ए ट्रांजेक्शिन इफिक्ट है ले लिया तो इसे प्ले करता हूं कि दोनों आ जाएंगे नमस्कार दोस्तों बढ़ो गयानना आपका समय यह पर ऊपर यह ट्रांजेक्शिन आ गया यह दोनों भी आप आ चुके हैं अगर इस पर मुझे कुछ लिखना है मेरा नाम लिखना है बढ़ो गयानना स्टुडन ब्रिच चैनल तो क्या करना है कॉल टूट्स यहा पर जाना है और यहाँ पर क्लि लेना है यहाँ पर इसको इस तर्स मइ затक कर लेता हूं इसमें जो कलर यहाँ पर हमग्यालेव मैं अगर मिय ले लिया तो तो इ क्रोटி देव में टाइलिज़ करता हूं तो मैं आपर कुरूती देव यह कूरती देव फौण है मैं पसंदी था फौंद में यहां से लिए लेता हूं कि फॉल्ट की मुझे साइज बढ़ानी है तो मैं साइज बढ़ा दूणा वरका मुझे कलर चेंज करना है कलर चेंज कर दूंगा अब यहां पर नीचे जो ट्रांजेक्षिन है यहां हमंध्य ट्रांजेक्षिन चेंज भी कर सकते हैं मतलब यह भी slow transaction आएगा हम जैसे जैसे चलेंगे वह इसे वह आगया आएगा तो इसे हम बढ़ा भी सकते और कम भी कर सकते मतलब handwriting जैसे यह नीचे बढ़ रहा है और कम हो रहा है यह transaction यह बढ़ चुका है अब इसे मैंने कम कर दिया है तो यह transaction निकल चुका है मैंने यह से minus कर दिया तो अलग से भी transaction में लगा सकता हूँ मतलब handwriting जैसे लिखने वाला चाहिए तो मैं यह नीचे वाला यह transaction लगा दूँगा क्या पर यह नीचे transaction है यह लगा दूँगा और इसे थोड़ा बढ़ा दूँगा है तो आप यह धीरे दीरे एक एक अक्षर यह पर टाइप हो करायेगा मतलब जैसे हम हाथ से लिखते है वह यह लिख कर आएगा थोड़ा यह पे आपको दिखने के लिए इस यह मैं और बड़ा कर गेता हूँ यह मैंने ही सब्सक्राज़ कर दिया इसके पहले मैं कोई ट्रांजेक्शिन इफेक्ट या म्यूजिक डालना चाहूँ तो इस पर मैं मूजिक भी डाल सकता हूँ अभी देखेंगे हम एक म्यूजिक मेरे पास है विदाउट कॉपिराइट ओला यह मूजिक मैं यह पर देलूँगा मूजिक लेने के बाद हमें दुबारा या पर मूजिक आइकॉन पर यह आउडियो पर जाना है इसे इनेबल कर देना है इसकी लेवल अच्छी करके इसकी इसे कम करना है मतलब मेरे आवज से यह मूजिक कम होना चाहिए तो इसे 20%-22% कर देता है अभी मैंने 22% कर दिया है तो इस तरह से यह मूजिक भी चेंज हो गया नाइज भी निकल गया और इसमें यह बैग्रॉंड भी चेंज हो गया अगर कोई इमेज भी आइड करनी है तो यह जो इमेज पड़ी है मतलब मेरा यह लोगो है स्टुड़न प्रिच का तो मैं हमेशा इसे इस्तिमाल करता हू तो इस लोगो को मैं क्या करता हूँ यहां से क्रॉप्ट कर लेता हूँ इससे थोड़ा कट करके और इसका जो अंदर का यहां पे ब्लिव कलर है उसे मैं यहां से विजूल प्रापरटी से जाके निकाल देता हूँ विजूल प्रापरटी में जाना है रिमो कलर में जाके य अब इसे मैं ट्रांजेक्शनी फिक देदूगा, इस तरह से आएगा यह ट्रांजेक्शनी फिक्ट मैंने देदिया, अब देखेंगे हम, शुरू से देखेंगे इस तरह से, नमस्कार दोस्तो, स्टुड़न ब्रीच चैनल पर मैं बड़ो गया आपका स्वागत करता हूं, त उसके बाद हमने music भी लगा दिया है उसके बाद हमने student based का logo भी लगा दिया है याद रखिए जो हमें उपर से चाहिए मतलब पहले दिखना चाहिए वह उपर के track भी लागाना होता है अब इसे हम select करना है जितना हमने बनाया है और उसे हमें अगर वीडियो बनाना है तो इतन में करना है तो HD में भी करेंगे या फिर smart player में भी करेंगे तो mobile पर खुल जाएगा लेकिन YouTube के लिए HD में करेंगे तो quality बहुत आच्छे मिलेगी memory भी बहुत ज्यादा ने लगेगी और इसे जिस folder में करना है उसके बाद मिलेगा folder वो folder चूस कर लेना है अभी जिस folder में हमार काम चल रहा है उसे folder पर हम जाएंगे और वहाँ पर इसे रख देंगे science and technology यहाँ पर एक काम चल रहा है background change तो यह untitle है ना तो यह untitle वहाँ पर save हो जाएगा और यह render हो जाएगा depend app के computer के speed पर और finish अभी जो render हो चुका है उसे हम play करके देखते हैं यह आप यह आ चुका है नमस्कार दोस्तो student channel पर मैं बड़ो गयान आपका सागत करता हूं इस तरह से यह बन गया इस तरह से हम कोई भी वीडियो बनाते हैं और इस तरह से background change करते हैं तो दोस्तो कैसा channel को अगर आपने आप तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना